हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल the exam helper में। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं NVS ldc typing test से जुड़ी हुई कुछ इन्फॉर्मेशन मैं आपको देने वाला हूं। ठीक है, इसमें हम कुछ जो चीज़ें होती हैं, जैसे कि आप टाइपिंग करते हैं तो उसमें कुछ चीज़ें होती हैं, जैसे कि टाइपिंग स्पीड कितनी हमारी जानी चाहिए वहाँ पर, जिससे हमारी जो स्पीड मांगी गई है वो आ सके। ठीक है, बैक स्पेस का अलाउड है या नहीं है, एक्यूरेसी कितनी क्या है, हाईलाइटेड वर्ड होगा या नहीं होगा। ठीक है, ये सारे कमेंट्स जो है, मैंने जो वीडियो डाला था उस पर बहुत सारे जो कमेंट्स आए थे, छात्र जो हैं, स्टूडेंट जो हैं, वो बार बार जो है परेशान हो रहे हैं, सर प्लीज़ बताइए, प्लीज़ बताइए। कोई टाइपिंग स्पीड बोल रहा है, कोई बैक स्पेस की बात कर रहा है, कोई एक्यूरेसी की बात कर रहा है, कोई हाईलाइटेड वर्ड की बात कर रहा है, ठीक है ना, कोई बोल रहा है कि स्क्रीन पे होगी या पेपर पे। यार मैंने इतनी बार बता दिया है आपको वीडियो में, इतने वीडियो बनाया मैंने, साफ साफ उसमें बताया बैक स्पेस भी, फिर भी चलो मैं आपके लिए ये वीडियो बना देता हूँ, ठीक है ना। ठीक है, तो आपको जो है ये गलती नहीं करना है वरना फेल हो जाएंगे। ठीक है, मैं जो इस वीडियो में बताने वाला हूँ उस पर गौर करिएगा, बहुत ही सोच समझ के मैं आपके लिए वीडियो बनाएगा हूँ। आपके ही जो क्वेश्चन थे उनके मैं आंसर इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और NVS से जुड़ी प्रत्येक अपडेट जो है पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को जल्दी से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को जो है अपने दोस्त के साथ शेयर कीजिए, जिस जिसका भी NVS LDC का है या आने वाले समय में होने वाला है। ठीक है, तो चलिए हम बताते हैं कि इस वीडियो में आपको जो है NVS typing देते समय क्या क्या सावधानियां बरतनी है। ठीक है, तो मैंने कुछ यहाँ पर पॉइंट लिखे हुए हैं, जैसे कि मतलब कि यहाँ लिखा है देखिए डोंट, यानी कि नहीं करना है, ये चीज़ नहीं करना है, और यहाँ लिखा है डू, ये करना है, तो ये चीज़ नहीं करना है और ये चीज़ करना है। ठीक है, तो आपको क्या नहीं करना है मैं वो पहले बताऊँगा। आप स्टूडेंट्स मतलब ये सवाल इतना पूछा जा रहा है, मतलब कि हाईलाइटेड वर्ड होगा या नहीं होगा। देखिए जहाँ तक चांस है, 90% चांस है कि वर्ड जो है वो हाईलाइट होगा, जैसे कि आप टाइपिंग सॉफ्टवेयर में देखते हैं। ठीक है, अब वो किसी भी कलर से हाईलाइट हो सकता है, ठीक है ना, 90% चांस है। और अगर मान लीजिए नहीं भी होता है तो क्या करना है यार आपको, आप तो बस टाइपिंग स्पीड पर फोकस करिए ना। टाइपिंग स्पीड आपकी बेहतर है ना, तो ये highlighted word, accuracy, back space कुछ भी काम नहीं करेगा, सिर्फ आपकी टाइपिंग स्पीड मैटर करेगी। और NVS ने कहीं पे भी ये नहीं लिखा है कि एक्यूरेसी कितनी चाहिए, ठीक है, बैक स्पेस मिस्टेक कितनी अलाउड है, ये कहीं पर भी नहीं लिखा है। उसने बोला है सिर्फ टाइपिंग चाहिए, नेट स्पीड आपकी मांगी जाएगी, उसमें ग्रॉस होती है एक नेट वाली आपकी मान्य होगी। ठीक है, और फिर ये दूसरा हमारा है कि एक्यूरेसी कितनी चाहिए। मैं बताना चाहूँगा कि अगर आपकी टाइपिंग जो है 40 या 40 से ऊपर है या 35 से ऊपर है, तो यानी कि आपकी एक्यूरेसी बेहतर है, तभी तो बेहतर है, तभी तो आपकी जो है टाइपिंग इतनी आ रही है। अगर एक्यूरेसी आपकी ठीक नहीं होती तो इतनी टाइपिंग आ ही नहीं सकती। आप गलतियाँ आप करके देख लीजिए, आप जो है 30 की स्पीड लाइए और एक्यूरेसी देखिए गिर जाएगी, और थोड़ी आप स्पीड 35 कीजिए और एक्यूरेसी आप अपने आप बढ़ जाएगी। जितनी आप स्पीड बढ़ाओगे एक्यूरेसी उतनी बेहतर होती जाएगी। तो स्पीड पर काम करिए, ना कि एक्यूरेसी पर देखिए आप, ठीक है। और ये उसने बोला भी नहीं है NVS ने कितनी चाहिए, ठीक है, इसे कोई मैटर नहीं करता। बैक स्पेस अलाउड होगा या नहीं होगा, भाई बैक स्पेस जहाँ तक है 99% बैक स्पेस आपको अलाउड होगा। जैसे मान लीजिए ये वर्ड लिखा है थिंक पॉजिटिव, ठीक है ना, तो पॉजिटिव इसमें लिखा है, तो मान के चलिए मैं लिखा रहा था पॉजिटिव, मेरे से टी गलती हो गया, टी और कोई दब गया, तो मैं इसको बैक स्पेस दबा के सही कर सकता हूँ, ठीक है ना। और ठीक है, इसको सही कर सकता हूँ मैं। और अगर मेरा पूरा पैसेज भी जो है कर दिया और उसके बाद मुझे गलती सुधारना है पैसेज में जाके, ये मान लीजिए ये पूरा पैसेज था इतना बड़ा, मैंने इसे टाइप कर दिया, अब ये वाला ये गलत वर्ड था, एक ये था, एक ये था गलत वर्ड, अब मुझे लास्ट में मेरी टाइपिंग हो चुकी, अब मुझे इसे सही करना है, तो शायद ये भी वहाँ पर हो सकेगा, क्योंकि वो सॉफ्टवेयर ऐसा देते हैं कि यहाँ पर आप इस मतलब इस आप जो है माउस उठाइएगा, यहाँ पर जाके इसे सही कर सकते हैं। बट ये चीज़ मत करिएगा बिल्कुल, आपकी स्पीड और गिर जाएगी इससे, ठीक है ना। आप जैसे ही आपका कंप्लीट हो तुरंत उसे सबमिट कर देना, तुरंत, ठीक है ना, तुरंत, ठीक है। तो बैक स्पेस का भी हो गया, टेंशन नहीं लेना, बैक स्पेस अलाउड हो गया नहीं हुआ, जहाँ तक है 99% होगा, ठीक है। कितनी मिस्टेक अलाउड है भाई, क्या करना है तुम्हें मिस्टेक से, मान के चलो आप 50 मिस्टेक भी कर रहे हो ना और आपकी स्पीड 50 से प्लस है, 50-20 मिस्टेक कर दी ना, तो आपकी एक्यूरेसी मैं लिख के दे सकता हूँ 95 प्लस या 94 के समथिंग एक्यूरेसी रहेगी, स्पीड भी आपकी आएगी 50 गलती करने के बावजूद भी। और उसने कहीं पे भी नहीं बोला NVS ने कि मिस्टेक कितनी चाहिए, तो क्यों डरते हो आप, बस स्पीड पे काम करो, स्पीड is matter, ना कि back accuracy, highlighted word, back space, mistake, ये सब मैटर नहीं है यार, ठीक है ना। और मैं ये बोलूँगा आप ये सारे जो है ना, ये सारी नेगेटिव चीज़ें हैं, ठीक है ना। तो नो नेगेटिव थॉट, आपको बिल्कुल भी नेगेटिव थॉट जो है नहीं लेना है, ठीक है ना। मत सोचिए कि हाईलाइटेड आएगा नहीं आएगा, एक्यूरेसी कितनी, आप तो जितना हो सके एक्यूरेसी पे वो स्पीड पे काम कीजिए। दिन में 4-4 घंटे 5-5 घंटे टाइपिंग की, अभी भी 4-5 दिन है तो दम से टाइपिंग कीजिए, स्पीड पे काम कीजिए। आप तो आपने मान ली 45 प्लस स्पीड कर ली ना, सो के चले जाना, सो के उठ के दे आना टाइपिंग, पास हो जाओगे, गारंटी ले रहा हूँ इस बात की, ठीक है। और सबसे बड़ी चीज़ नो पैनिक, ठीक है। वहाँ पर आप एग्जाम में जाएँ तो पैनिक नहीं होना है, ठीक है। ये गलतियाँ मेरे साथ भी हुआ था, ज़्यादातर जो 80% जो स्टूडेंट्स हैं ना उनके साथ ही होता है कि वो वहाँ पर जाकर पैनिक हो जाते हैं और उनके हाथ पैर काम नहीं करते हैं, हाथों में पसीना आ जाता है, हाथ कँपने लगते हैं, एक बटन दबाते हैं दूसरा दबता है, दूसरा दबाते हैं तो 4-5 दब जाते हैं, बैक स्पेस काम नहीं करता है फिर, ठीक है ना, मतलब हाथों से काम नहीं करता, वैसे काम कर रहा होता है, ठीक है। तो पैनिक नहीं होना है आपको वहाँ पर जाके। इसके लिए क्या सोल्यूशन है, तो इसके लिए कि थिंक पॉजिटिव, आप बस ये सोच के जाना घर से, मैंने टाइपिंग की है, मेरी स्पीड आ रही है, जितनी मांगी है उससे 10 या 12 नंबर, 10 या 12 पॉइंट या 5 या 6 पॉइंट ऊपर ही है, तो मेरा ही जहाँ तक है पैसेज जो मैं कर रहा हूँ पैसेज वो यहाँ पर थोड़ा टफ है, वहाँ जाऊँगा मुझे बहुत सिंपल मिलेगा, तो थिंक पॉजिटिव, ठीक है। मतलब मैं जा रहा हूँ टाइपिंग निकालने और निकाल के आऊँगा 100%, ठीक है, ये सोच के जाइए, ठीक है। दूसरा, स्टार्टिंग जब करो ना आप टाइपिंग आप जैसे मान लीजिए कोई भी पैसेज आया तो आप स्टार्टिंग करो, स्टार्टिंग में ही स्पीड मत बनाना, मैं बोल रहा हूँ स्टार्टिंग में बिल्कुल स्पीड मत बनाना, क्योंकि स्टार्टिंग में आप क्या हड़बड़ा पैनिक हो गए, मैं बोल रहा हूँ यहाँ तक 99% पैनिक हो गए, बट मैं आपको इस वीडियो इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आप पहले से सचेत हो जाओगे कि पैनिक वर्ड जैसा हमने सुना था कि पैनिक होते हैं वहाँ पर, तो आप नहीं होगे, ठीक है ना। तो आपको ये माइंड में बैठ जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, स्लोली टाइपिंग स्टार्ट करना है, बिल्कुल 1 से 1.5 मिनट तक आपको बिल्कुल स्लो स्लो, और जैसे ही आपको लगता है हाँ यार अब मैं मतलब बेटर फील कर रहा हूँ, अब मेरा बिल्कुल कंट्रोल हो चुका है इस कीबोर्ड पर, तो मतलब फिर आप जितनी स्पीड से करना है ना उतनी से कर देना। और जब आप वर्ड टाइप करें ना तो उसको जैसे स्लोली लिखा आपने डब्ल्यू गलत कर दिया तो उसको तुरंत सही कर लें आप, ठीक है ना। ये नहीं कि मतलब बाद में लास्ट में आगे करो, तुरंत सही कर लें उसको, ठीक है ना। तो ये आप कर सकते हैं, ठीक है। दूसरी बात, अगर मान के चलिए फिर भी आप पैनिक हो रहे हैं तो आप क्या करें, थोड़ा रुक जाएं, 10-20 सेकंड रुक जाएं, पानी पी ले, पानी है आपके पास तो आसपास बोतल ले जाइएगा, बोतल रख लीजिएगा पास में, ठीक है। थोड़ा मतलब आप इस स्पीड कर आप टाइपिंग कर रहे हैं, स्पीड से कर रहे हैं, थोड़ी गलती हो गई इसमें, मतलब गलती हो रही है, कहाँ पर है आप, थोड़ा रुकें। सबसे पहले गहरी सांस लें, 1 2 बार 3 बार 4 बार, ठीक है ना, पैनिक नहीं होना। उसके बाद पानी पिएँ। आपको इस प्रक्रिया में 20 से 25 सेकंड लगेंगे, ये आप दें, ठीक है ना। और मैं बोल रहा हूँ फिर उसके बाद आप बिल्कुल सोच के बिल्कुल स्लोली स्टार्ट करें, और जैसे ही आपको लगे कि हाँ मेरी स्पीड जो है बेहतर हो चुकी है, बिल्कुल स्पीड बना दें और आपकी टाइपिंग 100% निकल के आने वाली, ठीक है। और बिल्कुल अपना बेस्ट दें, बिल्कुल मैं बोल रहा हूँ कि आपको पॉजिटिव रहना हमेशा, नेगेटिव आप अगर आप पैनिक हो गए तो आपकी टाइपिंग 100% फिनिश हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी, ठीक है ना, ठीक है। और ये पॉइंट मेन है कि टाइपिंग जैसे ही कंप्लीट हो ना तुरंत सबमिट करना, तुरंत सबमिट बटन देख लेना कहाँ पर है नीचे, पहले स्टार्ट करने से तुरंत करना। इससे क्या होता है, जैसे मान के चलिए आपकी पैसेज था, इतना बड़ा पैसेज था और 10 मिनट देते हैं आपको मालूम है, आपने मान के चलिए इसे 8.5 मिनट या 9 मिनट के समथिंग समथिंग कर दिया, ठीक है। तो आपको ना तुरंत करना है। जिससे क्या हुआ, आपकी अगर 40 स्पीड आ रही है तो वो बढ़ के 43 या 42, मतलब 1-2 पॉइंट प्लस हो जाते हैं उससे, तो ये फ़ायदा है। जैसे मान के चलिए आपकी 28 आ रही थी और आपने 8 मिनट में कर दिया पूरा, ठीक है, गलती करने के बावजूद आपकी आ रही थी 28 और टाइपिंग आपने जल्दी कर दिया और 8 मिनट में और 2 मिनट बचे, आप जैसे ही करोगे ना तो ये आपकी बढ़ के 31 या 32 हो जाएगी, ठीक है ना। तो ये चीज़ ध्यान रखें, ठीक है। अब मैं चलिए कुछ दिखाता हूँ, ठीक है। ये मेरी जो है वीडियो है, देखिए, तो ये मैंने typing test दिया था, उसका एक रिजल्ट है, ठीक है ना, जो सॉफ्टवेयर पर देता हूँ 10 मिनट का था, ये देखिए, ठीक है। यहाँ पर देखिए जो मैंने ग्रॉस स्ट्रोक मारे थे वो 53.1 थी, नेट में हो गई 51.1, तो नेट स्पीड में कोई भी फ़र्क ज़्यादा नहीं पड़ता है, 2 से 1 से 2 पॉइंट या 3 पॉइंट तक गिर जाती है एक्यूरेसी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर मैंने मिस्टेक कितनी करी है, 20 मिस्टेक की है और 100 एरर हिट्स किए थे, यानी कि जैसे मैंने लिखा, मान के चलिए मैंने अपना नाम लिखा RAHUL, यहाँ पर मेरे से यू गलती हो गई तो मैंने इसको बैक किया, बैक, तो बैक करने में जो स्पेस दबाया ना मैंने, वो उसको बोलते हैं एरर हिट्स, यानी कि एरर हिट हो चुका था पर मैंने इसे सही कर दिया था, और मिस्टेक यानी पूरे वर्ड गलत हो गया, मैंने आगे बढ़ गया गलत वर्ड करके, तो ये होती है मिस्टेक। और मिस्टेक हिट्स करना यानी कि उसमें गलत कर रहे थे फिर भी आपने उसको बैक स्पेस करके सीधा कर दिया, तो ये था, ठीक है। उसके बावजूद देखिए आप मेरी एक्यूरेसी देख सकते हैं, और ये एक्यूरेसी किसकी वजह से, पूरी पूरी स्पीड की वजह से, स्पीड सही है ना, एक्यूरेसी अपने आप आ जाएगी भाई, मैं गारंटी, ठीक है। और जो होता है रिजल्ट मेथड 2, ठीक है, आपका जो काउंट होगा वो रिजल्ट 1 से होगा 90% चांस में, अगर 2 से होता है तो देखिए मेरी स्पीड इसमें बढ़ गई है। क्यों बढ़ गई है? क्योंकि मैंने वर्ड बहुत ज़्यादा टाइप कर दिए थे, 536 वर्ड टाइप कर दिए थे, इस चक्कर में बढ़ गई। अब देखिए मैं अब दूसरा आपको दिखाता हूँ। अब देखिए ये वाला, यहाँ पर देखिए सेकंड, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, ये देखिए ये मेरी जो नेट मेथड 1 से 51.4 थी, 49, देखिए 2 पॉइंट गिरी है। एक्यूरेसी भी देखो, यहाँ पर मैंने मिस्टेक थोड़ी ज़्यादा कर दी, 3 और 115 किए थे, वहाँ पर 100 एरर हिट थे 315, फिर भी देखिए मेरी एक्यूरेसी 95.5, क्यों? क्योंकि मेरी स्पीड बहुत ज़्यादा है, ठीक है। अब अगर आप मैं रिजल्ट 2 में देखूँ तो यहाँ पर देखिए मैंने 459 वर्ड टाइप किए थे, जिसकी वजह से मेरी जो स्पीड है वो 40 में काउंट हुई है, यानी 43.6, ये मेथड 2 है, यहाँ पर गिर जाती है, ठीक है स्पीड। बट आपका जो होगा मेथड 1 से होगा 99% चांस है, ठीक है। तो आपको ये गलती नहीं करना, ठीक है। तो आपको ये मैं बता दिया, ठीक है। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है, ये मेरा जो है इंस्टाग्राम का पेज है इसी नाम से, The Exam helper के नाम से, आप इसे जाइए सर्च कीजिए, वहाँ पर बहुत से स्टूडेंट जुड़े हुए हैं, मुझसे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और वहाँ पर मैं आपको तुरंत जो है रिप्लाई कर देता हूँ, ठीक है। यूट्यूब पर उतना आसान नहीं होता है तुरंत रिप्लाई करना, ठीक है। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर फिर भी आपको कोई सूचना चाहिए तो आप मुझे टेलीग्राम पर, इंस्टाग्राम पर मैसेज करिए। और 15 तारीख को मैं एक वीडियो लेके आऊँगा, 15 तारीख को सुबह एक वीडियो जिसमें बताऊँगा कि डॉक्यूमेंट्स क्या क्या ले जाना है, ठीक है ना, और मतलब थोड़ा मोटिवेट कर देंगे, ठीक है। तो उसके लिए वीडियो रहेगा। तब तक के लिए चलते हैं, जय हिंद, जय भारत।